नमस्कार साथियों, मैं नवनीत चौधरी अपने YouTube channel tractor and farming पे आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको एस्कॉर्ट कंपनी के स्टील ट्रैक 15 tractor की पूरी जानकारी और डिटेल बताऊंगा। साथियों, ये tractor 15 एचपी का है और ये एस्कॉर्ट कंपनी का tractor है स्टील ट्रैक। इस पे फार्म ट्रैक या पावर ट्रैक की कोई ब्रांडिंग नहीं है। सिंगल पीस हुड के साथ ये tractor आता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर इसके इंजन की बात की जाए तो इसमें पूरे पंद्रह एचपी का एक सिलेंडर वाटर कूल्ड इंजन लगा हुआ है, जो कि 611 सीसी का इंजन है। साथियों, ये अपनी मैक्सिमम टॉर्क 1500 इंजन रेटेड आरपीएम पे प्रोड्यूस करता है और ये 15 एचपी 3000 इंजन रेटेड आरपीएम पे प्रोड्यूस करता है। बैटरी को आगे रखा गया है tractor के वेट को एडजस्ट करने के लिए। वाटर कूल्ड इंजन है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसकी फ्यूल फ्यूल टैंक की कैपेसिटी 18 लीटर की है। इसका जो एयर फिल्टर है वो वेट टाइप का एयर फिल्टर है, जो कि प्री क्लीनिंग के साथ आता है। Tractor की शानदार लुक, आगे से एकदम unique non LED halogen headlamp दिए गए हैं। स्टील ट्रैक की ब्रांडिंग और एस्कॉर्ट का लोगो आगे tractor की लुक को अच्छा बनाता है। कंपनी की तरफ से एक आगे छोटा सा वेट भी दिया गया है। साथियों, ये दूसरी साइड से आप tractor की लुक देखिए, काफ़ी अच्छा tractor है। अगर इसका जो फ्रंट एक्सल है वो नॉन एडजस्टेबल है और ये मैकेनिकल स्टीयरिंग के साथ आता है। इसमें पावर स्टीयरिंग का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। इसके फ्रंट टायर पाँच बीस चौदह के आते हैं, जो कि छोटे काम के लिए, खेती के काम के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। पाँच पच्चीस चौदह और पाँच बीस चौदह दोनों ही ऑप्शन के साथ आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर ये स्टार्टर मोटर आप देख सकते हैं, ऑयल फिल्टर और ये कुछ एडिशनल डिटेल है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। साथियों, काफ़ी अच्छा tractor है छोटे किसानों के लिए। डीजल फिल्टर भी इसमें प्रोवाइड किया गया है। साथियों, इस tractor में आपको डिफरेंशियल लॉक नहीं मिलता, लेकिन हाइड्रोलिक का लॉक मिल जाता है। फ्यूल एफिशिएंसी नंबर वन है। इसका जो रियर टायर है वो आठ अठारह के हैं, जो कि काफ़ी अच्छे हैं छोटे काम के लिए। और इसके चौड़े फेंडर हैं, आप जैसा कि आप देख सकते हैं। काफ़ी फ्यूल एफिशिएंट tractor है, सबसे सस्ता tractor है फार्म ट्रैक की तरफ से, शानदार लुक। इसके पिछले हिस्से की बात कर लेते हैं तो इसका जो ये देखिए पिछले हिस्सा शानदार लुक के साथ आता है। साथियों, इसकी जो लिफ्ट कैपेसिटी है वो 450 केजी की है, साढ़े चार कुंटल की है। एडजस्टेबल हिच के साथ ये tractor आता है। और यहाँ पर हब रिडक्शन टेक्नोलॉजी का पिछला हिस्सा दिया गया है, पूरा का पूरा तेल में डूबा हुआ, जीरो ग्रीसिंग पॉइंट के साथ। Three two sorry two sensing lift point दिए गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। हैवी मड गार्ड सपोर्ट दिया गया है। क्यू आर सी कपलर, आप इसमें टिपिंग ट्रॉली वगैरह ऐड कर सकते हैं। हब रिडक्शन एंटी लिफ्ट होता है, ये tractor आगे से काफ़ी कम उठेगा। और इसकी पीटीओ की बात की जाए तो इसमें मल्टी स्पीड और रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन मिलता है। और इसकी जो पीटीओ की एचपी है, जो हॉर्स पावर है, वो 9.7 लगभग 10 एचपी की पीटीओ स्टील ट्रैक 15 में आती है, जो कि इस श्रेणी के लिए काफ़ी अच्छी है।
ये देखिए tractor का डिजिटल और एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, डिजिटल नहीं है, एनालॉग है। काफ़ी दमदार लुक के साथ ये tractor आता है, मिनी tractor है, टू व्हील ड्राइव का tractor है। यहाँ पर ये पार्किंग दी गई है, जैसा कि आप देख सकते हैं। पार्किंग के लिए एक स्विच दिया गया है इंडिकेटर्स के लिए, और यहाँ पर लाइटिंग और हैंड रेस्ट दिया गया है। और नीचे डैशबोर्ड पे मोबाइल चार्जिंग पोर्ट, लाइटिंग और स्टॉपिंग स्विच दिया गया है। साथियों, इसकी जो स्पीड है वो 25 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है, 3000 इंजन रेटेड आरपीएम पे, और 27.5 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है 3500 इंजन रेटेड आरपीएम पे। इसका क्लच सिंगल क्लच आता है, ड्राई टाइप का, friction plate single clutch dry type का इस tractor के अंदर आपको मिल जाता है। ये पावर स्टीयरिंग का ऑप्शन इस tractor में नहीं आता। और ये यहाँ पर आप देख सकते हैं पीटीओ का लीवर, इसमें रिवर्स और मल्टी स्पीड पीटीओ आती है, जो कि काफ़ी यूज़फुल है स्प्रे वगैरह अगर आप लगाते हैं छोटा अपने tractor में। साथियों, ये देखिए इसमें सिंक्रोमैश टाइप का गियर बॉक्स है, जो कि काफ़ी उन्नत और उच्च तकनीक है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, जो बड़े बड़े ट्रैक्टर्स में भी अभी नहीं आती। आठ गियर आगे जाने के लिए और चार गियर पीछे जाने के लिए, side shift synchromesh gear box. ये लोहाई का गियर लीवर। और आपके इसके ब्रेक्स की बात की जाए तो इसमें ड्राई टाइप के फिक्शन प्लेट टाइप के डिस्क ब्रेक लगे हुए हैं, जो कि आपके tractor को तुरंत रोकने के लिए काफ़ी अच्छे हैं। ये पोजीशन कंट्रोल और ड्राफ्ट कंट्रोल का लीवर 450 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए। यहाँ पर ये टूल बॉक्स फाइबर का दिया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। साथियों, ये tractor 25 kilometre प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ता है 3000 इंजन रेटेड आरपीएम पे, जो कि काफ़ी अच्छी है। 815 केजी टोटल वेट है tractor का। Tractor का प्राइस दो लाख साठ हज़ार है। साथियों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना। धन्यवाद।